कोरोना वायरस नाम का एक नया वायरस कोविट-19 नाम की बिमारी फैला रहा है कोविट-19 गंवीर हो सकता है और सास लेने पर असर डाल सकता है यह फेवरों में गंबीर संक्रमंट पैदा कर सकता है अपने आपको, अपने परिवार को, अपने समुदाय को सुरक्षित रखना आवश्यक है COVID-19 आसानी से फैलता है इसलिए हमें खुद को सुरक्षित रखना होगा और संक्रमंट को रोकना होगा आपको यह सब करना होगा दूसरे लोगों से एक या दो मीटर दूर रहे यानि कम से कम दो बाहूं की दूरी एक दूसरे को छुए बिना अभिवादन करे अपने हाथ बार-बार साबुन और पानी से 20 सेकंड से अधिक समय तक धोए या अलकाहॉल आधारित हैंड सैनिटाइजर का उपियोग करे अपनी कोहनी में खासे या चीके हातों पर नहीं यदि आप टिशू का उपियोग करते हैं तो उपियोग के तुरंत बाद उसे कूडे दान में डाले और हाथ धोए अपनी आखें, नाक, मैं मूँ ना चुए अगर आपके देश के स्वास्थे अधिकारियों ने आपको निर्देश दिये हूँ तो अपने मूँ और नाक को मास्क या रुमाल से ढखे जब आप किसी COVID-19 संक्रमित व्यक्ति की देखबाल कर रहे हूँ तो संक्रमन रोपने के लिए PPE यानी निजि सुरक्षा उपकरण पहनना उचित होगा PPE में ये शामिल हो सकते हैं फेस मास्क, नेत्र सुरक्षा उपकरण जैसे गौगल और मेडिकल दस्ताने हाला कि अधिकतर सितियों में बिमार व्यक्ति से एक या दो मीटर दूर रहना आपको सुरक्षित रखने में सहायक होगा जरूरी है कि आप किसी दूसरे की देखभाल करने से पहले और बाद में अपने हाथ साबुन और पानी से या अलकोहल आधारित सानिटाइजर से साफ करें सुरक्षित रहें कुछ बहतर करके दिखाएं